गाइस नमस्ते, प्रणाम, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ जो जहाँ होंगे स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। गाइस आज मैं बात करने वाली हूँ मनीषा और रंजना का देवरानी जेठानी का जो बॉन्ड है उसके ऊपर, और दो तीन गलतियाँ मनीषा की भी बताने वाली हूँ और दो तीन रंजना की भी बताने वाली हूँ। तो आप कमेंट्स कीजिएगा कि मैंने जो कमेंट गलती या सही जो भी बताया है वो सही है कि गलत है, तो प्लीज़ आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। उसके पहले बता दूँ गाइस, मेरा नाम है पूजा और मैं बिहार के सिवान ज़िले से हूँ, जहाँ से Sachin Manisha है वहीं पर मैं भी रहती हूँ। और मैं उनकी रिलेटिव हूँ कि नहीं ये आपको आगे आने वाले video में आगे आप देखते रहिए, प्रूफ के साथ पता चल जाएगा। और मैं कौन हूँ, कहाँ से हूँ, सब कुछ आपको किस गांव से हूँ, एग्जैक्ट में रिलेशन में कौन हूँ नहीं हूँ, तो आपको आने वाले video में टाइम टू टाइम पता चल जाएगा। गाइस यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं, तो गाइस हम लोग जो बात करने वाले हैं सच्ची मनीषा और रंजना का देवरानी जेठानी के बॉन्ड के ऊपर में, आप लोग क्या इस बारे में सोचते हैं? प्लीज़ आप लोग अपना राय मुझे दीजिएगा, मुझे जो सही लगता है मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो आपका इस मैटर में क्या ख्याल है बताइएगा। गाइस आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि नहीं कि रंजना और देवरानी है और मनीषा जेठानी है, लेकिन जितना ज़्यादा मनीषा अपनी देवरानी को अप्रिशिएट करती है उससे हमको लगता है कि हम सारी जेठानियों को ना, मैं तो खुद देवरानी हूँ, मतलब जो भी जेठानियाँ हैं उनको सीखना चाहिए, कुछ तो सीखना चाहिए उससे, मनीषा से। देखिए वो काम करती है कि नहीं, मतलब घर में ज़्यादा एक्टिव है कि नहीं, इस बात को हटा दीजिए, लेकिन एज ए जेठानी जितना आप लोगों ने देखा होगा हर एक बात में मनीषा को अप्रिशिएट करती है कि मनीषा बहुत सुंदर लग रही है, मनीषा के ऊपर ये साड़ी अच्छा लग रहा है, यहाँ तक कि वो ये भी कमेंट्स करती है कि मनीषा के ऊपर ये लिपस्टिक का सेट अच्छा लग रहा है, चाहे वो अच्छा लगे या ना लगे वो अलग बात है, लेकिन ऑल टाइम वो अप्रिशिएट करती है। जो जो चीज़ मनीषा में बहुत ही अच्छा है। अगर ऐसे कोई जेठानी अपनी देवरानी को अप्रिशिएट करे तो उससे क्या होता है ना, ऐसा लगता है कि चलो हाँ इंसान हमारा तारीफ कर रहा है, मतलब सामने वाले के संग ना आप कंफर्टेबल फील करने लगते हो, आप ऐसा देखना। और कुछ जेठानियाँ तो ऐसी हैं हमारे इंडिया में जो अगर देवरानी ज़्यादा सुंदर लग गई तो उनका मुंह फूल जाता है, फिर उस पार्टी में ही नहीं जाती हैं। मैं अपना आप लोग बता रही हूँ कि अगर देवरानी के कोई तारीफ़ कर देना तो उसके पीछे ही पड़ जाती हैं बुराइयाँ खोजने में कि नहीं नहीं मेरी देवरानी तो ऐसी है वैसी है, ये है वो है, अच्छी नहीं लगती। अगर कभी खुले मुंह से बोलती भी नहीं है कि हाँ आज तुम सुंदर लग रही हो, लेकिन मनीषा का एक क्वालिटी बेस्ट लगता है मुझे। तो मुझे लगता है ना सारी जेठानियों को मनीषा का video शेयर कर देना चाहिए, उससे जेठानी का तरीका सीखे। और रंजना ने एज ए देवरानी बहुत अच्छा ही फ़र्ज निभा रही है। अब देखते हैं मनीषा से हमेशा ही अच्छा से बात करती है तो सही है। और रंजना के बारे में अभी हम लोग कुछ भी कंपेयर नहीं कर सकते, कुछ नहीं बोल सकते, क्योंकि अभी उसका नया नया शादी हुआ है, बहुत कुछ सीख रही है और ये कर रही है। आज का video आप लोगों ने देखा भी, उसने बहुत अच्छा से एक बात बोला कि आप लोग मुझे मनीषा दीदी के साथ कंपेयर मत कीजिए, मनीषा दीदी मनीषा दीदी है और मैं रंजना हूँ। उसने सही कहा, पांचों उंगली इक्वल नहीं होती है, बात सही है, यहाँ तक सही है। दूसरा बात मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर कर रही हूँ कि आप सहमत हैं कि नहीं आप बताइएगा। आप मनीषा का कोई भी video उठा के देख लीजिए, जब से वो गाँव से आई है या नहीं, जब से Prince Raj का शादी हुआ है, नवंबर में हुआ था ना शादी, जब से प्रिंस का शादी हुआ दिसंबर में, सॉरी नवंबर में तिलक हुआ था, दिसंबर में शायद शादी हुआ था, ऐसा ही कुछ था ना, जो भी है छोड़िए, हाँ चार दिसंबर को शादी था। तो जब से शादी हुआ है तो मनीषा अगर अम्बाला जाए, कहीं भी जाए, आप एक video उठाइए और उसमें देखिए, ऐसा कोई भी video नहीं होगा जिसमें मनीषा ने ये नहीं बोला होगा कि रंजना मिस यू, मैं रंजना को बहुत मिस कर रही हूँ, रंजना होती तो ऐसा, रंजना होता तो ऐसी, रंजना होती। लेकिन क्या आप लोगों ने, आप मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि मैंने देखने में गलती किया है या मैंने देखा नहीं है, ये कमेंट्स कीजिएगा आप कि रंजना के video में आपने कभी देखा है कि मनीषा दी को हम लोग बहुत मिस कर रहे हैं, एक से दो बार शायद दीदी को मिस कर रहे हैं या भाभी को मिस कर रहे हैं, भाभी होती तो ऐसा। अभी भी चली गई है रंजना वहाँ पे अपनी मम्मी के घर में, फिर भी मनीषा का ब्लॉग में देखिएगा वो बोलती है कि मैं रंजना को बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ। तो इससे मुझे लगता है ना, मैंने जेठा ऐसे जेठानी वो बहुत अच्छा रोल, और क्या बहू अच्छी है नहीं है ये तो आपको पता ही है, और और सब ब्लॉग हम लोग शेयर ही करेंगे। आज हम लोग देवरानी जेठानी का रिश्ता कैसा होना चाहिए, देवरानी जेठानी का बॉन्डिंग कैसा होना चाहिए, देवरानी जेठानी अगर रंजना और मनीषा देवरानी जेठानी है तो इन लोगों का कैसा है, यही हम लोग शेयर करें। तो मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है गाइस इन दोनों का बॉन्डिंग। एक चीज़ आप और नोटिस किए होंगे, रंजना भी जब तक मनीषा लेट से उठती है, सब लोग बोले मनीषा लेट से उठती है, जेठानी बन गई, ये काम नहीं करती नहीं। आप लोग आप लोग देखिएगा जो आटा का रोटी होता है ना, मनीषा ही बनाती है। तो रंजना आटा सान के रख देती है, तो मनीषा उठती है तो खाना बना देती है, रोटी बना देती है, मनीषा रंजना सब्जी बना देती है। देखिए अभी वो नई नहीं है तो मनीषा ने भी बहुत सारा काम किया होगा, नहीं किया होगा तो क्या होगा, दोनों बहनें की जैसी हैं। और ऐसा तो हमारे शास्त्रों में भी लिखा हुआ है कि जो देवरानी और जेठानी होती है ना, देवों की रानी, मतलब देवरानी का मतलब ही होता है देव, देवगढ़ से मतलब उसको बुलाया गया है। और अगले जन्म में ऐसा बोला जाता है, आप क्या इस बात को मानते हैं कि देवरानी जेठानी अगले जन्म की बहन होती हैं जो इस जन्म में देवरानी जेठानी बन के आती हैं? तो मुझे पता नहीं है, ऐसा सब हमारे शास्त्रों में बोला जाता है, मुझे इसका कोई लेना देना नहीं, बाबा लोग का ही बोला हुआ बात है, मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दे रही हूँ। और एक चीज़ देखिएगा, वो हमेशा ना प्रिंस बाबू प्रिंस बाबू ऐसे ऐसे करते रहती है, और प्रिंस खराब नहीं है, वो नेचर का ख़राब नहीं है, वो ख़राब इंसान भी नहीं है, लेकिन Prince Raj के जो बात करने का जो तरीका है ना गाइस, वो ऐसा कुछ बोल देता है कि सही बात को भी ना गलत मतलब ये कर देता है, पोर्ट्रेट कर देता है, या कुछ मतलब उसका जो फेस लैंग्वेज है ऐसा ही हो जाता है। आप लोग इस बात से सहमत हैं कि नहीं है, आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। किसी भी मनीषा का video में आप देखिएगा Prince Raj का बहुत कम ही होता है ऐसे, जैसे वो कंफर्टेबल फील करता हो या कंफर्टेबल लगता है कि चलो मनीषा के साथ सारे कंफर्टेबल है। और आज का जो ब्लॉग आया था ना आंटी जी और मनीषा का, मुझे बहुत अच्छा लगा। दोनों का ना फेस पर नेचुरल हंसी था, आपने देखा ही होगा जब आंटी बोल रही थी कि मैं अम्बाला वाला घर नहीं जाऊँगी, तो जब मनीषा बोल रही थी नहीं मैं आपको जाना है, यहाँ तक कि ये भी बोली मनीषा कि Sachin raj ने बोला है कि अम्बाला वाला घर में एक रंजना का पसंद, जो भी रूम रंजना को पसंद होगा वो रंजना के हिसाब से डेकोरेट कर देंगे, जिसमें रंजना जाएगी तो रहेगी। तो ये बहुत बड़ी बात है, आजकल कोई नहीं करता है, ये लोग कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। देखिए भगवान करे सभी बढ़े, हम लोग भी बढ़े। जो आप व्यूअर्स लोग देख रहे हैं मनीषा सचिन का बारे में आप लोग इतना उसको पसंद करते हैं तभी आप लोग मेरा video देख रहे हैं। तो आप लोग भी बने, आपका भी अपना घर हो, सबका अपनी अपनी तरक्की करें अपने लाइफ में, मैं भी तरक्की करूं और आप भी तरक्की करें। तो गाइस मेरा नाम पूजा है, तो आप लोग मेरे ब्लॉग को भी ना, मेरे लाइफ से रिलेटेड ब्लॉग को भी आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा और देखिएगा। गाइस मेरे हस्बैंड का ना आज से छः साल पहले एक्सीडेंट हो गया था, तो जिससे उनका बॉडी का कोई पार्ट्स काम नहीं करता है। तो गाइस ऐसा नहीं है कि पैसे की कमी की वजह से या कुछ भी ऐसा, मतलब डॉक्टर से मैं बहुत उनका ट्रीटमेंट, और मैं मनीषा सचिन के बारे में ही बात करने वाली हूँ और आज रंजना क्यों रोई वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ, थोड़ा सा आप मेरे बारे में सुन लीजिए। तो मेरे हस्बैंड को ना दवाओं ने पूरा ही साथ छोड़ दिया गाइस। मैंने करोड़ों रुपया खर्चा किया हस्बैंड को दिखाने के लिए कि शायद अभी मेरे हस्बैंड इस ट्रीटमेंट से अच्छे हो जाएंगे गाइस। मतलब कोई ऐसा हॉस्पिटल नहीं है बेंगलोर, दिल्ली, वेलूर, गुवाहाटी जहाँ मैं अपने हस्बैंड, कोलकाता, मतलब जहाँ मैं अपने हस्बैंड को लेके नहीं गई हूँ, तो उनका पूरा बॉडी पैरालिसिस हो गया है। तो अगर इस मैटर में किसी को भी आप जहाँ से भी देख रहे हैं, इंडिया या आउट ऑफ कंट्री जहाँ से देख रहे हैं, प्लीज़ अपना ना स्टेट का नाम, अपना गांव का नाम अपना कमेंट्स कीजिएगा, तो मुझे देख के अच्छा लगेगा कि आप लोग मुझे यहाँ से देख रहे हो, तो बहुत अच्छा लगेगा। तो आप लोग ना प्लीज़ कोई दवाई, कोई मेडिसिन, कोई घरेलू उपचार हो जिससे मेरे हस्बैंड ठीक हो सके। और एक बार ना भगवान से दुआ जरूर कीजिएगा कि मेरे हस्बैंड, हो सकता है दवाओं ने साथ छोड़ दिया तो दुआओं तो साथ नहीं छोड़ सकती ना, किसी किसी का ब्लेसिंग काम आ जाता है, तो आपका एक ब्लेसिंग मेरे हस्बैंड को ठीक कर सकता है। तो प्लीज़ आप अपना ब्लेसिंग मुझे दीजिएगा ताकि मेरे हस्बैंड ठीक हो जाए, तो मैं उनके साथ ब्लॉग शेयर कर सकूं, आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। तो मैं सब कुछ गाइस मैं अकेले ही मैनेज करती हूँ अपनी लाइफ स्टाइल, अपना लाइफ के बारे में जो कुछ भी है मेरा, कि मैं हस्बैंड का देखना, बेटा को देखना, सब्जी मार्केट करना, सब कुछ करती हूँ गाइस। मुझे कोई चीज़ का ये नहीं है कि कोई मेरा करके ला के देता है, मैं खुद दूध लेके आऊँगी तो ही मैं चाय बना के पी सकती हूँ, मेरा ऐसा कंडीशन है। तो क्योंकि मेरे फैमिली में और कोई है नहीं, मैं हूँ और जेठानी जेठ हैं, लेकिन उन लोगों से हमारी बात नहीं होती है। आपको ज़्यादा मैं इस मैटर में क्या बोलूँ, तो उन लोगों से मेरा खुद बात नहीं होता मेरे जेठ जेठानी से, तो अब बताना आप समझ ही सकते हैं, जिनके हस्बैंड का एक्सीडेंट हो चुका हो छः साल पहले, वो बिस्तर पे पड़े हों, तो उनके साथ आप मतलब आप अपना सोच के रिप्लाई कीजिएगा कि उनके साथ उनके अपने कैसे व्यवहार करते होंगे। तो इस मैटर पे और भी मैंने video डाला है, आप जाके देख लीजिएगा। चलिए आज बात करते हैं देवरानी जेठानी मनीषा के बारे में। अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगेगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस। आपका एक लाइक एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है ताकि मैं video अपलोड कर सकूँ और मेरा सोर्स ऑफ इनकम भी हो जाएगा, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ गाइस कि मैं घर से बाहर जाऊँ कुछ करूँ, क्योंकि मैं एयरलाइंस में जॉब भी करती थी। इसके पहले वाला पहले वाला video आप देख लीजिएगा। लेकिन मैं अपने हस्बैंड और अपने बेटे के चलते ही जॉब को छोड़ दी हूँ ताकि मैं घर में रह सकूँ और हस्बैंड और बेटे को देख सकूँ। तो लेकिन देखिए ये बहुत डिफ़िकल्ट मतलब सिचुएशन होता है, लेकिन मैंने ये फ़ैसला लिया है। चलिए और आगे बात करते हैं रंजना के बारे में और भी।
तो रंजना ना बहुत मतलब क्या बोलते हैं, वो कल डांस कर रही थी ना तो उसके ऊपर भी बहुत सारे लोगों का कमेंट्स आ रहा था। आप लोग अपना बताइएगा, इसमें कमेंट्स के बारे में बात करिए। रंजना डांस कर रही है ना तो उस पर कमेंट्स लोग कर रहे हैं कि अरे ऐसे डांस मत करो, तुम मनीषा ना ऐसे डांस नहीं करती, मनीषा स्लो डांस करती है, तुम भी स्लो डांस करो। तो ये बात गलत है। देखिए मैं मनीषा की तरह डांस नहीं कर सकती हूँ, रंजना भी मनीषा की तरह डांस नहीं, मेरा डांस का स्टेप अलग है, आपका डांस का स्टेप अलग है, तो सबका अलग अलग डांस का स्टेप है, सब अपने हिसाब से डांस करेंगे। अगर आपको वही अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगता है मत लाइक कीजिए, बात खत्म। और रही बात, एक लोग और मुझे अभी मेरे video के नीचे पर जाकर देखिएगा कमेंट्स किए थे कि मनीषा भोली नहीं है, वो भोली बनने की कोशिश करती है, वो बहुत चतुर चालाक है, वो जानबूझ के ऐसी हरकतें करती है, अपनी सास को लपेटे में लेके रखती है, और मनीषा बहुत चालाक है, अपने सास को बेवकूफ़ बनाती है, ऐसा वैसा। मनीषा भोली नहीं है, भोली बनने का नाटक करती है। तो ये बात कहाँ तक सत्य है, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि सच में मनीषा भोली नहीं है, सच में चतुर चालाक है क्या? जैसे कि वो अपनी सासू माँ को बेवकूफ़ बनाती है कि वो भोली है, जानबूझ के घर का काम नहीं करती है, ऐसा मुझे कमेंट्स आया है। मैं नहीं बोल रही हूँ, मैं मैं मनीषा के लिए हमेशा पॉजिटिव ही बात करती हूँ। आप मेरे सारे video जाकर देख लीजिएगा तो उसमें आपको पता चल जाएगा। और भी आप क्या जानना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट्स कीजिएगा, और कहाँ से देख रहे हैं मेरा video ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। तो चलिए फिर से मिलेंगे नेक्स्ट vlog में, अभी के लिए इतना ही। लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा मेरे चैनल को।